फिर ये एक पाली आपने, एक पाली का प्रेस मीडिया के में आ गया तो आपने रद्द कर। आप बच्चों से पूछ रहे हैं कि आप बताओ, हर पद का बोली लगाई जाती है, दलाल बिचौलिया मार्केट में घूम रहा है। इसलिए बच्चे के आंदोलन को सरकार संज्ञान में ले। देखिए, बच्चों का डिमांड सही है, सरकार की मंशा साफ नहीं है। अगर जो सरकार की मंशा साफ है तो क्यों नहीं रद्द कर देती है? नौ लाख से ऊपर बच्चे एक ही BSssc के परीक्षा दिए, सबका पार्टिसिप पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया है। फिर ये एक पाली आपने, एक पाली का प्रेस मीडिया के में आ गया तो आपने रद्द कर दिया, दूसरा का कुछ जगह तक पहुंचा तो उसको रद्द नहीं करेंगे, और तीसरा आपके पॉकेट में रह गया तो आप उसको छुपा लेंगे। जब एक क्वेश्चन वायरल हुआ है तो दूसरा और तीसरा नहीं हुआ, सरकार बताए कि नहीं हुआ है। आप बच्चों से पूछ रहे हैं कि आप बताओ, अरे बच्चे बेचारे कितना हिम्मत करेगा प्रेस मीडिया के लोग अपने जिंदगी को दांव पर लगा करके कितना चर्चा करेगा। आपका तंत्र कमजोर है, खुल कर करके हर पद का बोली लगाई जाती है, दलाल बिचौलिया मार्केट में घूम रहा है, अपने लोगों को वो खुल कर करके परीक्षा में पास करा रहा है, ये खेल खेल रहा है। इसलिए बच्चे के आंदोलन को सरकार संज्ञान में ले। तीनों पाली का परीक्षा रद्द करने में क्या दिक्कत है? और जो पदाधिकारी इसके लिए जिम्मेवार है उसके देखरेख में परीक्षा नहीं होनी चाहिए, उन सबको हटाना चाहिए। अच्छे प्रशासक आज भी बिहार में बैठे हैं। आप भ्रष्ट लोगों को सात सात बरस से, छह छह बरस से सबको बैठाए हुए हैं, अफसर और कर्मचारी को, जो सारा सेटिंग करता है, आपके हस्तिनापुर के गुलाम के तरह वो सारा काम करता है। आप ये खेल बंद कर दीजिए। और आपको नैतिक जिम्मेवारी थोड़ी सी भी बची है, सरकार की संलिप्तता अगर जो क्वेश्चन आउट में नहीं है, बीपीएससी में भी वही तमाशा किया, BSssc में वही वही तमाशा है। आप सीबीआई से जांच कराइए, और सीबीआई के संवैधानिक संस्था पर आपको नहीं विश्वास होता है तो सिटिंग जज हाईकोर्ट से उसके देख रेख में कमेटी बना के जांच करा दीजिए, ताकि दूध का दूध पानी का पानी आ जाए। और नहीं कराते हैं तो इसके लिए भी एक जन जन आंदोलन होगा। प्रतिभा का हनन करने वाली सरकार, नियुक्ति के नाम पर घोटाला करने वाली सरकार के विरोध में बिहार के अंदर एक जन आंदोलन शुरू होगा। मुख्यमंत्री जी, आप यात्रा पर निकले हैं, सारे नौजवान आपके हर सभा और यात्रा में पूछेगा कि प्रतिभा का हनन कब तक, नियुक्ति घोटाला कब तक, लोगों को बरगलाने का खेल, जातीय उन्माद पैदा करके बच्चों को लड़ाने का खेल कब तक।
सर आ, सर फिर से एक लेटर सर एक मिनट।
नेता विपक्ष नेता विपक्ष नौजवानों को उकसा रहे हैं क्या कि मुख्यमंत्री जहाँ जहाँ जाएँगे आप वहाँ विरोध करेंगे उनकी
सर
नहीं,
आवाज़ उठाएँगे।
BSssc सुनिए ना सर।
बच्चे पूछेंगे इनसे, बच्चे का हक बनता है, उस बच्चे का प्रतिभा हनन वर्षों तक तैयारी कर रहे हैं। आज तीनों पाली का वो परीक्षा रद्द की मांग कर रहा है तो आप क्यों नहीं मान रहे हैं? क्या आपको दिक्कत है? बी बीपीएससी के बच्चे में नौ नौ क्वेश्चन गलत हो गया, एक भी पदाधिकारी पर आपने कार्रवाई नहीं की और लाठी चार्ज करके उसकी आवाज को दबा दिया। इन नौजवानों के साथ हो रहे अत्याचार पर नेता प्रतिपक्ष चुप नहीं रहेगा। लोकतंत्र में नेता प्रतिपक्ष का काम है संविधान को, सरकार को सजग करना, संविधान के अनुसार सरकार शासन करे और संविधान के विपरीत शासन करेगा तो प्रतिपक्ष सरकार को सजग करने के लिए जन आंदोलन करेगा।
सर एक लेटर फिर से जारी सर एक
महागठबंधन कह रही है कि 8 मई को जो एग्जाम हुआ था बीपीएससी का उस टाइम एनडीए की सरकार थी उस टाइम सीबीआई जांच क्यों नहीं हुआ जब पेपर लीक हुआ तो अब bihar ssc में पेपर लीक।
उस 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 समय भी हम लोगों ने कहा था, वही मुख्यमंत्री हैं जो उस समय थे, उस समय भी चुनौती मिली थी और मुख्यमंत्री को आज भी मैं कह रहा हूं, क्यों नहीं कर रहे हैं? उस समय भी हमने कहा था कि बीपीएससी में बैठे हुए छह छह बरस से, सात बरस से कंट्रोलर बैठा है, क्यों नहीं हटा रहे हैं? आपके नालंदा से कई लोग जुड़े बैठे हैं, क्यों नहीं आप एक्शन ले रहे हैं? क्यों नियुक्ति घोटाला कर रहे हैं, प्रतिभा का हनन कर रहे हैं? और ये दोहरी थोथली दलील नहीं देनी चाहिए कि उस समय नहीं किया, मुख्यमंत्री तो वही थे, चेहरा तो वही था। आज आपको थोड़ी सी नैतिकता है तो करवा लीजिए। बेचैनी हुई थी, सदन में हमने कमेटी गठित किया था कई तरह के मामले की जांच का, उसी को लेकर न भागे थे। आप करवाइए। बच्चों के प्रतिभा का हनन बिहार के अंदर और बिहार के आयोग के विश्वास को तोड़ने वाली सरकार के विरुद्ध हमारे नौजवान अगर जो रोड पर आ गए तो फिर इनकी सरकार मुश्किल में पड़ जाएगी।
लालू प्रसाद
सर एक लेटर
लेटर जारी
यादव की
फिर से जारी
हुआ है
सीबीआई कोर्ट से सीबीआई
एक सर
लेटर जारी
कोर्ट वाले
सर एक
किया गया है
मामले।
लेटर फिर से जारी किया जाता है।
आर्थिक अपराधी अपराध इकाई के तहत कि अभ्यर्थियों से ही वो मांगा जा रहा है कि आप ही पेपर दीजिए।
वो बोल रहे हैं कि तीन दिन के अंदर आप भेजिए।
फिर शासन शासन में बैठने का क्या अधिकार है? जब एक पेपर लीक हुआ है और आपने रद्द कर दिया, सभी बच्चे तो एक ही परीक्षा के लिए बैठे थे, तो 9 लाख में 3 लाख का रद्द कर दीजिएगा और उसकी परीक्षा लीजिएगा 45 दिन के बाद, ये क्या उचित है?
सर अभ्यर्थियों का नाम और पता भी मांगा जा रहा है कि जिनके पास ये क्वेश्चन मतलब पहुंचे हुए हैं आप तीन दिन।
ताकि उनको, ताकि उनको डराएंगे, फंसाएंगे, उसके परिवार को परेशान करेंगे। कोई अभ्यर्थी नहीं देगा रिपोर्ट। सरकार अपने स्तर से सीबीआई की जांच कराकर, और सरकार नहीं हाईकोर्ट के सिटिंग जज से जांच कराकर पूरी परीक्षा को रद्द करे और पारदर्शिता से कराए।
सर वे लोग ट्विटर अभियान चला रहे हैं तो आ,
क्या आप लोग आगे धरना प्रदर्शन या अभ्यर्थियों के साथ जाकर के धरना प्रदर्शन करेंगे? क्योंकि आप लोग तो बात
क्या सर वो अभी ट्वीट कीजिए ना।
अभी, अभी आप ही में देखिए ना, एक प्रेस मीडिया के लोग कह रहे थे आप उकसा रहे हैं।
करते हैं।
मेरा वो संस्कार नहीं रहा है।
मैं बच्चों को उकसाता हूं और नरसंहार करा के शासन करने वाले लोग नहीं हैं, लेकिन संविधान के अनुसार, संविधान के जो ज्ञाता हैं, वो संविधान के अनुसार ईमानदारी से, पारदर्शिता से वो काम करे। और प्रतिपक्ष की जिम्मेवारी निभा रहा हूं कि प्रतिपक्ष जनता की आवाज को सरकार तक पहुंचाना, आपके माध्यम से वो आवाज सरकार तक पहुंचा रहे हैं। सरकार नहीं सुनेगी तो जो भी उचित जन आंदोलन का कार्यक्रम होगा वो करेंगे।
सर ट्विटर अभियान चला रहे हैं क्या आप भी उनका सपोर्ट कर रहे हैं ट्विटर पर?
मैं तो आप लोगों को खुल के समर्थन में है कि हम तो खुल के समर्थन में है कि बच्चे की आवाज और मांग जनून है, चाहे शिक्षक अभ्यर्थी हो, बीपीएससी के बच्चे हो, BSssc के बच्चे हो, या तमाम तरह के नियुक्ति में जिसकी नियुक्ति का अब मामला प्रक्रिया पूरा कर लिया अभियंत्रणा वाले या बहुत सारे लोग, अमीन वाले, सबको लटका करके सब में अपने लोग कैसे घुसे, इसके चक्कर में है सरकार।
ट्विटर की बात।
ये बंद करे खेल।